मस्जिद पर चढ़कर भगवा लहरा रहे कुछ हिंदू वीरों का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है। अब सोशल मीडिया पर एक पक्ष इन्हें बहादुर मान रहा है और बता रहा है कि किस प्रकार से इन बहादुरों ने RamNavmi के अवसर पर जब राम जी के लिए जुलूस निकाला जा रहा था, तब रास्ते में एक मस्जिद की छत पर चढ़कर भगवा लहरा दिया। तो दूसरा पक्ष इस पर ऐतराज जता रहा है और बता रहा है कि यह गलत हुआ। इस पर बहस करने के लिए पूरा देश आतुर है कि आखिरकार मंदिर मस्जिद को लेकर जो कुछ राजनीति चल रही है वह सही है या गलत है। लेकिन हम आपको सबसे पहले खबर बताते हैं। RamNavmi के अवसर पर पूरे देश में उत्साह के साथ जुलूस निकाला गया और कई जगहों पर उत्साह इतना ज्यादा हो गया कि RamNavmi के जुलूस में शामिल कार्यकर्ता भगवान श्री राम के भक्त मस्जिद के गुंबद पर चढ़कर भगवा झंडा लहराने लगे और जय श्री राम का नारा लगाने लगे। तथा अब इसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है और इसको लेकर तमाम तरह की बात कही जा रही है। कुछ लोग इसे सीधे भारतीय जनता पार्टी के साथ जोड़ रहे हैं, तो कुछ लोग मतलब कि एक पक्ष इसे सही ठहराने में लगा हुआ है, तो एक पक्ष इसका मुखर होकर विरोध कर रहा है। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर। सबसे पहले अगर हम इस वायरल वीडियो की बात करें कि आखिरकार यह वायरल वीडियो है कहां का, तो यह वायरल वीडियो बिहार के मुजफ्फरपुर का है। इस वीडियो के बारे में कहा जा रहा है कि साहेबगंज विधानसभा क्षेत्र के मोजम्मा पंचायत के मोहम्मदपुर गांव में एक मस्जिद है जिसे डाक बंगला मस्जिद कहा जाता है और उसी डाक बंगला मस्जिद पर चढ़कर यह भगवा झंडा लहराया जा, लहराया जा रहा है। बताया जा रहा है कि RamNavmi के अवसर पर एक भव्य शोभा यात्रा निकाला जा रहा था। आमतौर पर हर जगह ऐसा होता है कि RamNavmi के अवसर पर लाखों की संख्या में, हजारों की संख्या में एक भीड़ जमा होती है और वहां पर एक शोभा यात्रा निकाली जाती है और वहां भी इसी प्रकार से सैकड़ों की संख्या में, हजारों की संख्या में लोग इकट्ठा हुए थे और RamNavmi के अवसर पर राम जी के नाम पर एक शोभा यात्रा निकाला जा रहा था। शोभा यात्रा का जो रास्ता था उस रास्ते के बीच में एक मस्जिद पड़ती थी जिसका नाम हमने बताया कि उसे डाक बंगला मस्जिद कहा जाता है, जो मुजम्मा पंचायत के मोहम्मदपुर गांव में स्थित है, जो कि मुजफ्फरपुर जिला में आता है। अब जब रास्ते में मस्जिद पड़ा तो इस दौरान कुछ युवा इतने उत्साहित थे कि वे वहीं पर तलवार हाथ में लेकर नाचने लगे। नाचते नाचते एक युवा का मन बहका तो वह सबसे पहले मस्जिद की बाउंड्री पर चढ़-, चढ़ता है और वहां से चढ़कर सीधे मस्जिद के गुंबद पर चला जाता है और फिर वहां पर अपने हाथ में जो उसने भगवा झंडा लिया है उसे मस्जिद के गुंबद पर बांध देता है। नीचे जो कार्यकर्ता, जो युवा इसे देख रहे थे, वे बकायदा जय श्री राम का नारा लगाकर नीचे डांस करने लगते हैं और वहीं पास में डीजे पर गाना बज रहा होता है तो उसी की धुन पर वो युवा वहीं मस्जिद के सामने नाचने लगते हैं।
एक युवा जो ऊपर मस्जिद पर चढ़ता है वह झंडा लहराकर खुशी जाहिर करता है कि उसने कोई बहुत बड़ा काम कर दिया है। अब इसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है। जब युवा मस्जिद पर चढ़ता है तो वहीं पर पूरी भीड़ रुक जाती है। नीचे हाथ में तलवार लेकर कुछ युवा नाचने लगते हैं और जय श्री राम का नारा लगा रहे होते हैं और उधर डीजे की आवाज सुनाई देती है जिसमें कहा जाता है कि आगे बढ़ते रहिए, मतलब उसे कहा जाता है कि गाड़ी को रोकिए नहीं, एक जगह रुकिए नहीं, बल्कि आगे बढ़िए। लेकिन वहां पर कुछ युवा डांस करते हुए भगवा झंडा हाथ में लेकर लहराते हैं तो एक युवा मस्जिद की गुंबद पर चढ़ा होता है और वह मस्जिद की गुंबद पर भगवा झंडा लगाकर अपना खुशी जाहिर कर रहा होता है। बाकी अब यह Video Viral है और यह वीडियो केवल बिहार में या मुजफ्फरपुर में वायरल नहीं है, बल्कि यह वीडियो पूरे देश में वायरल हो रहा है और एक पक्ष के द्वारा जमकर तारीफ हो रही है कि बिहार के मुजफ्फरपुर में कुछ हिंदुओं ने क्या कर दिया है। मतलब किसी एक प्रकार से खुशी जाहिर की जा रही है और बताया जा रहा है कि किस प्रकार से बहुत बड़ा काम किया गया है कि RamNavmi के अवसर पर जो भव्य शोभा यात्रा निकाला गया था, जो भव्य जुलूस निकाला गया था, उस जुलूस के दौरान एक व्यक्ति भगवा झंडा लेकर मस्जिद की गुंबद पर चढ़ जाता है और वहां पर भगवा झंडा लहरा देता है। बाकी एक दूसरा पक्ष है जो पक्ष इस बात को सीधे भारतीय जनता पार्टी से जोड़ रहा है और चूंकि मुजफ्फरपुर के बोचहा में उपचुनाव है तो इसलिए भी कुछ लोग इस पर कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी कुछ नहीं बोलेगी बल्कि चुप रहेगी। वहीं राज्य में भारतीय जनता पार्टी सत्ता में सहभागी है, मतलब कि भारतीय जनता पार्टी और जदयू की मिलीजुली सरकार चल रही है और निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को कुछ बोलना चाहिए, लेकिन भाजपा के नेता इस मुद्दे पर अब एकदम चुप है। बाकी वीडियो शेयर करके एक पक्ष अपनी खुशी जाहिर कर रहा है और बता रहा है कि हमने कितना बड़ा काम किया है, तो दूसरा पक्ष इस पर ऐतराज जता रहा है कि यह गलत हुआ है और अगर वाकई में सही देखिए तो ऐसा कुछ होना नहीं चाहिए, क्योंकि सबकी अपनी धार्मिक मान्यताएं हैं और उसी धार्मिक मान्यताओं के आधार पर सबको चलना चाहिए। बाकी अब Video Viral है तो माना जा रहा है कि पुलिस कार्रवाई करेगी, पुलिस इसमें खोजबीन भी कर रही है, छानबीन भी कर रही है। बाकी आगे हमारी नजर बनी हुई है कि इस मामले को लेकर क्या कुछ अपडेट आता है, लेकिन मौजूदा समय की जानकारी यह है कि सोशल मीडिया पर यह वीडियो ना सिर्फ मुजफ्फरपुर, ना सिर्फ बिहार, बल्कि पूरे देश में वायरल हो रहा है और वहां पर एक पक्ष इसे अपने पक्ष में बता रहा है कि हमने बहुत बड़ा काम किया है। बाकी आप क्या सोचते हैं उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। हम इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को शेयर कीजिएगा और अगर Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को भी लाइक कर लीजिए तथा अगर Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे पीछे खड़े हूं प्रकाश और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।